हम इंसानों का खाना फल और सब्जियां है। शेर दूसरे प्राणियों को खाकर जिंदा रहता है, दूसरे प्राणी घास फूस खाकर जीते हैं और पौधे ज़मीन में से न्यूट्रिएंट जड़ों से खींचकर जिंदा रहते हैं। लेकिन ये बच्चों की बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे फसलों पर आने वाले रोग ज़्यादातर फंगस और बैक्टीरिया होते हैं जो हमारी तरह सजीव होते हैं। मेरा आपसे यह सवाल है कि जैसे हम इंसानों का, जानवरों का, पौधों का, हर एक का खाना होता है, वैसे ही इन फंगस और बैक्टीरिया का भी खाना है जिस पर वह अपनी जीविका को पूरी करते होंगे। ज़्यादा घुमा फिरा के न बोलते हुए सीधा सवाल आपसे, आप बताइए मुझे फंगस और बैक्टीरिया का खाना क्या है? आपको पता ही होगा, अगर हम सजीवों को खाना न मिला तो हम मर जाएंगे। वैसे ही इन फंगस और बैक्टीरिया को भी इनका खाना न मिला तो ये भी मर ही जाएंगे भाई। लेकिन लेकिन मेरा आपसे फिर से सवाल, इनका खाना क्या है? इस सवाल का जवाब हम आपको देंगे इस वीडियो में, लेकिन उसके लिए आपको यह वीडियो अंत तक ध्यान से देखना होगा। कहीं भी आगे लेने की कोशिश ना करें वरना आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो चलो भाई, पहले खाने से ही शुरुआत करते हैं। फंगस और बैक्टीरिया पैरासाइट है, मतलब वह अपना खाना खुद से नहीं बना सकते। जीने के लिए वो पौधों पर डिपेंड रहते हैं। जिंदा रहने के लिए वो पौधों में से न्यूट्रिएंट और पानी खींचकर अपनी जीविका को पूरी करते हैं। मतलब फंगस और बैक्टीरिया का खाना न्यूट्रिएंट है। अब चलते हैं हमारे Amistar की तरफ। Amistar सन 2006 में भारत में लॉन्च हुआ था। तब से आज तक दुनिया के सबसे पावरफुल fungicide में ये शामिल हो गया है। लेकिन जब यह नया नया मार्केट में लॉन्च हुआ था 2006 में, तब उसके स्प्रेइंग से पत्तियां तीन दिनों तक पीली पड़ती थी। यह बात आप नहीं जानते तो आप अपने बुज़ुर्गों से भी पूछ सकते हैं। उस वक्त Amistar के अदर इंग्रेडिएंट्स के कारण यह होता होगा जो आज कंपनी ने निकाल लिया है। मुद्दे की बात यह है कि पौधों का पीला पड़ने का कारण उसके अंदर हरिद्रव्य न बनना था। अब Amistar के स्प्रेइंग से अचानक हरिद्रव्य बनना क्यों बंद हुआ होगा? क्योंकि उसमें न्यूट्रिएंट की सप्लाई बंद हुई थी और वही दूसरी तरफ न्यूट्रिएंट बंद हुआ तो फंगस और बैक्टीरिया का भी खाना बंद हुआ। और आपको पता ही है बिना खाने के फंगस और बैक्टीरिया का क्या हाल हुआ होगा। न्यूट्रिएंट की सप्लाई रोक देने के कारण फंगस भी मर जाता था। जिन जिन किसानों को यह याद होगा कि Amistar के रिजल्ट 100% रोगों को नष्ट करता था सिर्फ तीन दिनों में, उन किसानों को यह भी याद होगा कि पीलेपन के कारण ही बाद में किसान कंपनी को बताते कि फफूंदनाशक बढ़िया है, फफूंदनाशक बहुत बढ़िया है, लेकिन वह पत्तियों को तीन दिनों तक पीला रखता है। इसलिए कंपनी ने सुधार हेतु Amistar में से वह अतिरिक्त केमिकल बाहर निकाल लिया। तो दोस्तों, कहने का तात्पर्य, आज पूरी दुनिया में सबसे पसंदीदा फफूंदनाशक Amistar है।
या आप दुनिया के किसी भी देश के वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं, गूगल कर सकते हैं। पुराना Amistar भी अच्छा ही था, सिर्फ एक कमी के कारण कंपनी ने उसमें बदलाव किया था। दोस्तों, यह आपको ज़्यादा कंफ्यूज न करते हुए Amistar का मेन कंटेंट आज भी वही है जो 2006 में था। उसके अदर इंग्रेडिएंट्स के कारण वह पीलापन आता था और फंगस या बैक्टीरिया भूखा ही मर जाता था। अगर आपने वीडियो को आगे पीछे लेने का प्रयास किया होगा तो आपको मैंने क्या बताया यह कुछ भी समझ नहीं आएगा, इसलिए मेरा हर वीडियो स्किप न करते हुए ध्यान से देखें। तो चलिए अब चलते हैं हमारी अगली जानकारी की तरफ, Amistar की तरफ। Amistar में एजोक्सिस्ट्रोबिन तेईस प्रतिशत एस सी फॉर्मुलेशन में उपलब्ध है। Amistar हाईली systemic fungicide है जो फसलों को अच्छी तरह से संरक्षित करता है। Amistar powdery mildew, downy mildew, botrytis, leaf blight, rust, leaf spot, pink rot जैसे रोगों पे काम करता है। साथ ही यह फसलों के फ्लावरिंग में भी बढ़ोतरी करता है। इसके स्प्रेइंग के बाद फसल हरी भरी और तंदुरुस्त भी होती है। Amistar का रेन फास्टनेस दो घंटे का है और रेसिडुअल एक्टिविटी पंद्रह दिनों की है। Amistar स्प्रेइंग के लिए Amistar 200 मिली 200 लीटर पानी में डालकर छिड़काव करें। अगर आप स्ट्रॉबेरी fungicide कैसे बनते हैं इस विषय में रुचि रखते हैं तो उसकी जानकारी हमने पिछली नेटिवो की वीडियो में बताई है। आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वह वीडियो देख सकते हैं। आपकी किसानी संबंधी कोई भी समस्या हो तो नीचे comment बॉक्स में लिखें, हम आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करेंगे। आप इस वीडियो को लाइक करके मेरा प्रोत्साहन भी बढ़ा सकते हैं और जो नई है वे प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वह यह बिल्कुल फ्री है, मुफ्त है, जिससे हमारे सारे वीडियो आप तक समय पर पहुंच सके। बाकी अलविदा लेते हैं, धन्यवाद।